हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X hundred Pro Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन के Bluetooth को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे Bluetooth वाले पेज पर जो है keeps stopping लिखा हुआ आ जाता है। तो इस Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व करने के लिए करना क्या है, सबसे पहले Bluetooth को बंद करना है और आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है, एयरप्लेन मोड को चालू करना है। एयरप्लेन मोड को आपको कम से कम पाँच या दस सेकंड आपको चालू रखना है। इसके बाद इसे बंद कर देना है। ये एक छोटा सा प्रोसेस है, आपको एक बार इसे करके देख लेना है, इससे प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए फ़ोन का इंटरनेट आपको पहले चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको इस सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट ऑप्शन ये शो होगा, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज में नीचे रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, Bluetooth, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में नीचे की साइड रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा कि मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के android सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन ये शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा रीसेट ऑप्शन की, इस ऑप्शन पर टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ना सबसे नीचे की साइड है erase all data factory reset पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।